नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से शिरी जोई देव शास्त्री जी के यूटूब चैनल में आज हम बात करेंगे दूद के कुछ टोटके अगर सताता है आपको अपनों के साथ अनहोनी का डर तो दूद के इस असान से टोटके से दूर हो जाएगी बुरी बलाएगी आज हम आपके लिए दूद के कुछ ऐसे टोटके लेकर आएं हैं जीने अपनाने से आपके जीवन में सभी समस्या दूर हो जाएगी केवल और केवल दूद के इस तोटके से आपकी सभी समस्याइं दूर हो जाएंगी अगर आपके जीवन में कोई समस्या है या आपको डर सताता रहता है अनहोनी का तो इस दूद के तोटके से आपकी वैस समस्या दूर हो जाएगी जो तिस शास्तर में दूद को चंदर्मा का परतिक माना गया है चंदर्मा की पूजा करते समय दूद ही चड़ाया जाता है दूद में तिल मिलाकर भगवान शुब को चड़ाने से सभी संकट दूर हो जाते है अगर साप को दूद पिलाया जाए तो राहू को शांत किया जा सकता है दूद सेहत के लिए जितना फाइदे मंद है जैसे कि हमने बहुत बार सुना है या हमें पता भी होता है कि हम रात को दूद पिते हैं या सुबे दूद पिते हैं और अपने बच्चों को भी दूद पिलाते हैं इसलिए पिलाते हैं कि या खुद भी पिते हैं कि दूद सहत के लिए बहुत बढ़िया होता है इसलिए हमें दूद पीना चाहिए तो यह है आपकी किस्मत के लिए भी काफी फाइदे मंद है जैसे ही दूद हमारी सेहत के लिए फाइदे मंद है वैसे ही हमारी किस्मत के लिए भी काफी फाइदे मंद माना गया है ऐसे में दूद के कई ऐसे तोटके जिनके करने से आपकी कई समस्या का अंत हो सकता है आज हम आपके लिए दूद के कुछ ऐसे टोटके लेकर आए हैं, जिने अपनाने से आपके जीवन में सभी समस्य दूर हो जाएंगी, तो आईए जानते हैं दूद के एक खास टोटके, दूद के टोटके, अगर आप अमीर बनना चाहते हैं, क्योंकि अमीर बनना हर किसी की ख होती है, तो अगर आप भी चाहते हैं कि मुझे अमीर बनना है, तो रविवार के दिन रात के सोते समय एक गिलास दूद भर कर अरने सिर के पास रखें और सो जाएं, ध्यान रहे कि दूद गिरना नहीं चाहिए, अगले दिन सुबै इस दूद को बबुल की पेड़ की जड में डाल दें, इसे हर रविवार को करें, इसे करने से आपके सभी काम बन जाएंगे और आपके पास पैसे आने लगेंगे, आपको जो दूद सिराने रखना है, उसको सुबै बबुल के पेड़ की जड़ में डाल देना है, इसे आपकी जो समस्या है और जो आप अमीर बनन चाहते हैं वो आपके समस्या दूर हो जाएगी और आपके पास पैसे आने भी लग जाएगे और रुखने भी लग जाएगे कई बर ऐसा होता है कि हम पैसे तो बहुत कमाते हैं लेकि रुखते नहीं हैं तो ऐसा करने से आपके पास पैसे रुखने भी लग जाएगे और आपके हर जगह से कौम बनने लग जाएंगे तो पैसा आने लगेगा तो आप खुद बाखुद अमीर बनने लग जाओगे तो ये उपाई आप चुरूर की जिए और अगर आपके मन में अपने घर के सदसे को लेकर बुरे ख्याल आते हैं और घर के किसी सदसे का बार-बार एक्सिडंट होता है तो इसके लिए शुकल पक्ष के पहले मंगलवार को दूद से चावल को धोकर दूद को नदी या जरने में बहा दें साथ मंगलवार तक इस उपाई को करने से एक्सिडंट बंध हो जाएगा अगर आपकी कुंडली में कई ग्रहें बुरा असर डाल रहे हैं तो इसके लिए सोंबर के सुबह जल्दी उठकर सनान करें और शिवलिंग पर कच्चा दूद चड़ाएं इसे लगातार साथ सोंबर तक आपको करना है ये करने से आपकी सभी मनो कामनाई पूरी हो जाएंगी साथ ही कुंडली में जो ग्रहें दोश है या ग्रहें बुरा असर डाल रहे हैं वो भी दूर हो जाएगे या टल जाएंगे और किसी भी बड़ी बिमारी से निजात पाने के लिए अगर आपके घर में कोई बेजादा बिमार रहता है या किसी को बड़ी बिमारी है उससे आप निजात पाना चाहते हैं तो आपको क्या गरना है सोमबार को रात को नो बजे किसी शिव मंदिर में जाएं और कच्चे दूद में पानी मिला कर इस मंतर का जाप कम से कम 108 बर करें तो इस मंतर का जाप करें ओम जू सै नाय नमा का जाप आप करें हर सोमबार को कम से कम 108 बर इस मंतर का जाप करें कुछ ही दिनों में व्यक्ति ब अपनी समस्याओं का समादान पाने के लिए अगर फिर भी आपकी समस्या का समादान नहीं हो पा रहा है तो आप हमारे स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉल या वट्सप मैसेश दोनों कर सकते हैं और श्री जोएदेव शास्त्री जी से अपनी समस्या का समादान पा सकते है क्योंकि श्री जोय देव शास्त्री जी लंबे समय से जोतिसी का काम करते आ रहे हैं और इनके दुआरा किये गए कारे की लोग हमेशा तारिफ करते हैं और आप हमारे स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर श्री जोय देव शास्त्री जी से संप्रक कर सकते हैं और अपनी समस्या का समादान पास सकते हैं अगर आप भी समस्या से जूर रहे हैं तो अपनी समस्या का समादान जरूर पाएं और शिरी जोय देव शास्त्री जी से जरूर संप्रक करें धन्यवार दोस्तों